देवघर के डीसी मंजुनात भजंत्री और मोहनपूर के सियो शुक्रवार साम को जारखंड हाई कोट में हाजिर हो और अपना पक्षक का। दोनों को कोट में हाजिर नहीं करा गया तो गिरफतारी वारन जारी कर दिया जाएगा। जो भी आवेदन दिया जाता अंचल में उसको डॉकेटिंग करें ताकि हम लोग स्वाज समय उसको निश्पादल कर पाएंगे और टाइम बाउन अगर रिजक्ट भी करना है या एक्सप्ट भी करना है तो कर पाएंगे और वी ट्रैक भी कर पाएंगे में वही था कि ताकि व दोनों पदाधिकारियों से जानना चाहा कि प्रार्थी क्या अवेदन की क्या अद्धतन इस्तिती है और क्यों नहीं अभी तक इन्हें लैंड पजेशन सर्टिफिकेट जारी किया गया दोनों पदाधिकारियों के द्वारा मन्नी अदालत को आस्वस्त किया गया कि बहुत प्रकार का LPC का वेदन अगर आता है तो उन्हें एक नंबर जेनरेट करें जिससे की ट्रैकिंग हो सके कि इनका वेदन कहां तक पहुंचा है और यह लेंग पोजिशन सर्ट्पिकेट से रिलेटेड दो हजार उनीश में ही मेरे पेटिशनर ने लेंग पोजिशन सर्ट्पिके एक सरकार का है नौटिफिकेशन है कि आप अगर LPC के लिए आपको दिया जाता है तो आप विदिन 15 डेज LPC इसू करेंगे यह पूरा मामला देवघर जीले के मोहनपुर अंचल में 2180 वर्फिट की जमीन से चुड़ा है यह जमीन सुनिल कुमार शर्मा की है जिसे वह जनवरी 2019 से ही पत्नी के इलाज को लेकर बेचना चाह रहे है इस संबन्ध में उन्होंने मोहनपुर अंचला धिकारी के पास जन 2019 में ही लैंड पॉजिशन साटिफिकेट के लिए आवेदन दिया था लेकिन बार बार आग्रह करने के बावजूद आज तक उन्हें लैंड पॉजिशन साटिफिकेट नहीं मिल पाया जिसके बाद उन्होंने न्याय के लिए जार्खन हाई कोड का धरवाजा खटखटा है यो इपो देशनिको